हे व्यूअर्स, आज हम सलाद पत्ते को बड़ी स्पेस में ट्रांसफ़र करेंगे, ग्रोइंग आ सलाद पत्ता। तो इसको मैंने एक फ्लावर पॉट में इसकी सीडलिंग की थी और ये काफ़ी अच्छी इसकी ग्रोथ हुई है पनीरी की। तो ये अभी हमारी पनीरी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो इसके बाद हम इसको ट्रांसफ़र करेंगे इस बड़ी टोकरी में। तो टोकरी प्लास्टिक की है, इसके अंदर ये प्लास्टिक कवर डाला हुआ है ताकि पानी नीचे से निकले ना इसकी साइडों से, क्योंकि इसकी साइडों पे ये होल होते हैं। तो इस वजह से हमें प्लास्टिक कवर साइडों पे रखना पड़ता है और नीचे प्लास्टिक कवर को सुराख करें ताकि पानी का ड्रेन अच्छा हो सके। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं, सलाद पत्ते को फ्लावर पॉट से बाहर निकालते हैं। और फ्लावर पॉट से बाहर निकालने का भी आप तरीका देखेंगे, इसको जो भी आप पनीरी एक फ्लावर पॉट में ग्रो करते हैं, जब उसको निकालना होता है तो कैसे निकालते हैं। तो चलें इसको निकालते हैं हम। नीचे आप ठोकर लगाएंगे आस्ता आस्ता करके और ये इजी तरीके से बाहर आ जाएगा। और ये इसके नीचे आप देखें रूट्स काफ़ी निकली हुई हैं। और ये अभी आप देख रहे हैं कि इसके वाइट कलर में काफ़ी ज़्यादा रूट्स निकली हुई हैं और इसका मतलब है कि अब इसको ट्रांसफ़र करने का टाइम आ चुका है। तो इसको हम ट्रांसफ़र करेंगे इस बड़ी स्पेस में अलग अलग प्लांट को। तो वन बाय वन पीस को हम स्पेस में ग्रो करते जाएंगे। अगर आपके पास स्पेस काफ़ी है, अगर आपके पास गार्डन अवेलेबल है, तो ये एक छोटे से फ्लावर पॉट में जो जो कि दस इंच का होता है, इसमें अगर आप पनीरी ग्रो कर लें और अगर आपके पास काफ़ी बड़ा भी गार्डन मौजूद है तो इतनी सलाद ये होती है कि खाई नहीं जाती और बहुत ज़्यादा ये सलाद ग्रो होती है। तो चलें अब हम इसको इस टोकरी के अंदर लगाते हैं। हम इस को अलग कर लेंगे पहले कुछ हिस्से को, जितने हमने प्लांट एक टोकरी में ग्रो करने हैं। तो ऐसे वन बाय वन पीस को अलग करेंगे। अब इसकी रूट्स ना टूटें। ये इसकी आप रूट्स देख रहे हैं और जहाँ पे अंगूठा है यहाँ तक आप इस प्लांट को मिट्टी के अंदर दबा सकते हैं।
तो जब आप इसको लगाएं तो साइडों पे मिट्टी को प्रेस कर दें ताकि जब हम पानी दें तो हमारे प्लांट नीचे ना गिरे। जैसे ये अभी एक छोटा स्मॉल साइज़ का प्लांट है, तो जब इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी तकरीबन दो मंथ लगेंगे और अच्छी खासी सलाद खाने के लिए तैयार होती है। और एक ही ये प्लांट काफ़ी बड़ा होता है, तो अगर आप चाहें तो पूरे प्लांट को इसकी कटिंग करके सलाद के तौर में सलाद पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर नहीं तो आप इसके जो साइडों पे लीव्स होते हैं, पत्ते होते हैं बड़े साइज़ के, आप उनको आप उन पत्तों को अलग अलग करके सलाद में इस्तेमाल कर सकते हैं और बीच में से इसके मज़ीद पत्ते निकलते रहते हैं सलाद पत्ते के। तो अभी जब इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी, जब ये बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे तो मैं इसकी अपडेट वीडियो बनाऊंगा और व्यूअर्स को दिखाऊंगा कि ये प्लांट कितने बड़े हो जाते हैं। अगर आप इसके साइड वाले लीव्स को इस्तेमाल करते रहें तो ये प्लांट अच्छा खासा चार से पाँच फीट की हाइट में चला जाता है और उसके बाद इसके ऊपर जाके सीड लगने स्टार्ट हो जाते हैं। तो तब इसके जो नीचे पत्ते होते हैं वो खाने के लायक नहीं होते। तो व्यूअर्स, इसमें एक मज़े की बात यह है कि अगर आप नर्सरी से एक फ्लावर पॉट परचेज़ करके ले आते हैं तो अगर गार्डन में लगा देते हैं तो इतनी सलाद इसमें से निकलती है कि आप अपने हमसायों को, रिश्तेदारों को भी तोहफे के तौर पे देंगे तो ये ख़त्म नहीं होती, इतनी ज़्यादा ये सलाद ग्रो होती है। तो ये तकरीबन हमारी सारे विंटर सीज़न में हमारी सलाद खाने के काम आएगी। अंदर हमने सलाद पत्ते को ग्रो कर लिया था और अब पानी दे रहे हैं इसको। तो आप तो आप किसी शावर की मदद से इसको पानी दें। आपके पास शावर अवेलेबल नहीं है तो आप हाथ नीचे रख के प्लांट्स को पानी दें ताकि आपके प्लांट्स नीचे गिरे ना। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।